This video is brought to you by Ours Real Estate, Dubai.
Bhatkal समेत कर्नाटक के मुख्तलिफ इलाकों में लोकसभा इलेक्शन को देखते हुए माहौल गरमाने की कोशिशें पिछले दो महीने से चल रही हैं, लेकिन ये कोशिशें कारगर साबित नहीं हो रही हैं। इसी बीच member of parliament Anant Kumar Hegde, जो जहरीला बयान देकर मीडिया में सुर्खियां बटोरने के लिए मशहूर हैं, सोमवार को Bhatkal शहर के Tengangundi बंदरगाह पहुंचे और साबिक विधायक सुनील नाइक और अन्य भाजपाइयों के साथ उसी जगह पर भगवा झंडा फहराया और Veer Savarkar का board वहीं लटका दिया, जहां पहले इसी तरह के प्रयास को हेबले पंचायत ने गैर कानूनी घोषित कर दिया था और झंडे के साथ पोल को उखाड़ दिया था, साथ साथ नीचे लगाए गए Veer Savarkar के board को भी हटा दिया था। बताया जा रहा है कि सांसद Anant Kumar Hegde ने एक तरह से अपनी आदत के मुताबिक कानून की धज्जियां उठाते हुए तालुका प्रशासन को चुनौती दी है कि उन्हें ऐसा करने से कोई रोक कर दिखाए। घटना के संबंध में लोगों और पंचायत सदस्यों द्वारा कहा जा रहा है कि Hegde के पास आने वाले लोकसभा चुनाव में लोगों से वोट मांगने का कोई विषय नहीं है। उन्होंने जिले में कोई विकास का काम नहीं किया है। यही कारण है कि वे एक बार फिर जिले में सांप्रदायिकता फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि पहले उन्होंने Bhatkal की एक मस्जिद को मंदिर में तब्दील करने की घोषणा की थी, फिर मुख्यमंत्री सिद्धारमैया का मजाक उड़ाते हुए उन्हें सिदरा मुल्ला खान कहा था। अब ताज़ा घटना के बाद यह देखना दिलचस्प होगा कि कर्नाटक की कांग्रेस सरकार कानून तोड़ने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई करती है या चुनाव को देखते हुए कानून तोड़ने वालों से समझौता करते हुए चुप बैठ जाती है।